दोस्तो अगर आपके पास खुद का मकान नहीं है और आप बाड़े के मकान में रहते हैं मतलब कि आप जिस मकान में रहते हैं उसके लिए आप प्रेंट यानि की बाड़ा देते हैं तो income tax act में कुछ ऐसे प्रावदान है जिससे की आपने जो amount बाड़े के स्वरूप में दी है या फिर उसका कुछ हिस्सा जो है वो आप income tax छूट के स्वरूप में प्राप्त कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि किस प्रकार से आप ये जो है वो कर सकते हैं अब समझते हैं ये छूट किन लोगों को प्राप्त हो सकती है पहला तो वो लोग के जो बाड़े के मकान में रहते हैं यानि कि जिनके पास खुद का मकान नहीं है दूसरा जिनके पास खुद का मकान तो है लेकिन जिस शहर या गाओं में वो जोब करते हैं जहाँ पे वो काम करते हैं वहाँ पर उनका खुद का मकान नहीं है और वहाँ पर वो रेंट पर रह रहते हैं तिसरा के जिनके पास खुद का मकान तो है लेकिन वो अंडर कंस्ट्रक्शन है भी बना नहीं है तो ऐसे लोग को होम लोन का भी बेनिफिट मिलता है और मकान अंडर कंस्ट्रक्शन है इसलिए वो रेंट पर रहते हैं तो उनको एचारे की छूट भी इसके साथ ही मिलेगी मतलब होम लोन और अचारे दोनों की छूट उनको एक साथ मिलेगी अगर आप एक सेलराइड है यानि कि नोकरी पैशा है और आपको हाूस रेंट एलाउंस यानि कि हरे एलाउंस जो है वो अपनी सेलरी के साथ मिलता है तो भी आप इनका लाब ले सकते हैं और अगर आपकी salary में HRA नहीं मिलता और आप एक self-employed है आप एक व्यावसाइक है तब भी इन दोनों ही किस्तों में आपको house rent allowance जो है वो income tax में छूट के स्वरूप में प्राप्त हो सकता है अब देखते हैं कि अगर आप एक employee है और आपको अपनी salary में HRA यानि कि house rent allowance मिलता है तो आप किस प्रकार से house rent allowance जो है वो income tax में क्लेम कर सकते हैं अब यहाँ पे जो लोग employees है यानि कि जो HRA है उनकी salary structure का एक पार्ट है मतलब उनको salary के साथ HRA मिलता है तो ऐसे लोगों के लिए income tax act के section 10 oblique 13A के अनुसार उनको जो यह चूट है वो प्राप्त हो सकती है अब ऐसे लोगों को अपना house rent agreement या फिर उन्होंने जो house rent pay किया है उसकी receipt को यानि कि रस्तित को अपने employer के पास submit करवाना होगा जिससे की form number 16 जब generate हो तब उनको यह चूट प्राप्त हो जाए लेकिन अगर आपने यह नहीं किया फिर भी आप अपना income tax return फाइल करते वक्त यह जो चूट है वो प्राप्त कर सकते हैं तो देखते हैं किस तरह से आप यह चूट प्राप्त कर सकते हैं कितनी चूट आपको मिल सकती है अब यहाँ पे आपके पास 3 option है पहला option है कि जो actual HR आपको salary में मिला है वो दूसरा option है कि आपकी basic salary और DA दोनों कम मिला कर उनका 40% amount या फिर अगर आप metro city में रहते हैं तो 50% amount और तीसरा option है जो आपने actual rent पे किया है उसमें से आपकी basic plus DA का 10% निकाल दो ये 3 option में से जो आपका सबसे कम होगा वो आपको छूट के 100 रूप में प्राप्त होगा अब मान लीजिए Mr. X जो है वो मुंबे में रहते हैं और नोकरी करते हैं उनको हर मैने 35,000 रूपे house rent देना होता है उनकी मैने की basic salary है जो है वो 45,000 है उनको हर मैने 7,000 रूपे DA मिलता है और HR-A के स्वरूप में उनको हर मैने 10,000 रूपे मिलते हैं अब यहाँ पे इनको हर मैने 10,000 रूपे HR-A मिलता है तो 12 मैना का मिला कर 1,20,000 रूपे होता है अब दूसरा option है 50% of basic salary plus DA तो यहाँ पे Mr. X जो है वो metro city यानि की मुंबे में रहते हैं अगर वो non-metro city में रहते हैं तो उनके लिए यह 40% मिलता है तो यह calculation करते हैं उनकी basic है 45,000 रूपे 7,000 रूपे बारा मैना का मिलेकर 6,24,000 रूपे उसका 50% होता है 3,12,000 रूपे अब तीसरे option के अनुसार जो उन्होंने actual में rent दिया है उनमें से basic होड़ DA का 10% माइनस करना होगा तो उन्होंने हर मेने 25,000 रूपे के इसाब से 3,000,000 रूपे रेंट पे किया है और उसमें से basic होड DA का 10% माइनस करने के बाद बचता है 2,37,000 रूपे अब हम तीनों option को compare करते हैं तो पहला option जो actual हरे है वो है 1,20,000 रूपे दूसरा option है वो है 3,12,000 रूपे और तीसरा option 2,37,000 रूपे तो इन तीनों में से जो सबसे कम है यानि कि option 1 1,20,000 सबसे कम है वो उनको मिलने के योग्य होगा अब ऐसे लोग जो salary में HR प्राप्त नहीं करते या फिर ऐसे लोग जो self-employed है इन लोगों के लिए income tax act के section 80G में एक प्रावदान है जिससे की वो अपना house rent जो है वो exam कर सकते है house rent की छूट प्राप्त कर सकते हैं उनके लिए भी तीन option है पहला option है उन्होंने जो total rent दिया है उसमें से उनकी total income जो है उनका 10% निकाल दो दूसरा है हर मैने के 5000 रुपे के इसाब से सालाना 6000 रुपे वो तीसरा option है उनकी जो total income है उसका 25% इन तीनों option में से जो सबसे कम होगा वो उनको income tax छूट के सरुप में प्राप्त हो सकेगा अब मान लिजीए कोई व्यक्ति है उसकी सालाना income जो है वो 5 लाक रुपे है और हर मैने 10,000 रुपे के इसाब से वो 1,20,000 रुपे house rent जो है वो pay कर रहा है तो उनके लिए पहला option होगा उन्होंने जो total rent दिया है उसमें से उसकी income का 10% निकालना मतलब उसने 1,20,000 रुपे किया है और 5,000,000 का 10% 15,000 रुपे निकालने के बाद 70,000 मतलब 70,000 रुपे बचते हैं दूसरा option है अर मैने 5,000 रुपे के इसाब से साल का होता है 60,000 रुपे और दीसरा option है उनकी total income का 25% 25% तो उसकी total income है 5,000,000 रुपे और उसका 25% होता है 1,25,000 रुपे अब इन तीनों option में से सबसे कम है option 2 60,000 रुपे तो उसको 60,000 रुपे जो है वो income tax छूट के स्वरूप में प्राप्त होंगे जो की अपनी salary के स्वरूप में hra को प्राप्त नहीं कर सकते उनको hra की छूट प्राप्त करने के लिए house rent की छूट प्राप्त करने के लिए एक form आता है जिसका नाम है form 10BA इस form को फील करना होगा दोस्तों ये एक simple form है जिसमें आपको आपका नाम आपका पता जहांपे आप रेंट पर रहते हैं उसका पता और अपना जो landlord है आपका मकान मालिक उसका नाम और पता आपको फील करना होगा बहुत ही simple form है इस form की link मेंने description में दी हुई है आप इस form को आसानी से download कर सकते हैं अगर आप इस विशे में कुछ आगे पूछना चाहते हैं या फिर जानना चाहते हैं तो निचे comment box में लिखिएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी comment box में लिखिएगा अगर ये